खमा गणिसा, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मेरे न्यू rajputi chuda collection. तो सबसे पहला है ये chuda जो कि ओकर कलर में है और इसके अंदर पंद्रह चूड़ियाँ हैं। आगे और पीछे इसके अंदर तीन तीन बेज कलर की है और इसके ऊपर डॉट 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 जो है पेंटिंग की हुई है। और पहनने के बाद में इसका जो लुक है वो कुछ इस तरह से आता है। आप इसे प्योर के हैवी सूट और जो मैचिंग के कॉटन सूट है उनके साथ में भी पहन सकते हैं। और इसका जो प्राइस है वो वैसे टू फिफ्टी था, बट मैंने सेल में लोकल शॉप से वन फिफ्टी में इसको परचेज़ किया है। सो बहुत ही प्यारा है। सेकंड है वो है ये मल्टी कलर का chuda. इसमें भी अगेन पंद्रह चूड़ियाँ हैं और इनकी चूड़ियाँ बहुत पतली पतली है और इसके भी ऊपर डॉट डॉट वाला ये पेंटिंग है वो की हुई है। ये भी मैंने लोकल शॉप से लिया है और इसकी जो प्राइस है वो भी टू फिफ्टी थी, बट इसका सेल में जो ऑफ़र है वो टू हंड्रेड का था। और पहनने के बाद में इसका लुक है वो कुछ इस तरह से आता है। और इसको भी आप किसी भी हैवी सूट के साथ में, प्योर की ओढ़नी के साथ में, चार मीटर सूट प्योर की ओढ़नी या कोई भी कॉटन का जिसके साथ में आपका ये chuda मैच हो रहा हो उसके साथ में भी आप इसे पेयर कर सकते हैं। बहुत ही प्यारा लगेगा। आप चाहें तो इसके आगे आप जोड़े भी पहन सकते हैं और वैसे अपने आप में भी ये chuda बहुत खूबसूरत है। नेक्स्ट है ये येलो कलर का बहुत ही प्यारा chuda है और इस चूड़े के अंदर ये पांच पीस का chuda है और इसकी चूड़ियाँ हैं वो थोड़ी मोटे कट की है, मोटे चीर की है। और इसके आगे पीछे वाली चूड़ियों के अंदर स्टोन वर्क किया हुआ है और बीच में जो तीन चूड़ियाँ हैं उनके ऊपर पेंटिंग की हुई है और बहुत ही प्यारा लगता है। और पहनने के बाद में इसका जो लुक है वो कुछ इस तरह से आता है। आप इसे किसी भी मैचिंग के सूट, किसी हैवी पोशाक के साथ में भी आप इसे पेयर कर सकते हैं। आप चाहें तो इसके आगे भी आप जोड़े पहन सकते हैं और वैसे अपने आप में भी ये chuda बहुत ही प्रिटी लग रहा है। और इसका कलर है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगा मुझे तो, बट आपको कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा मुझे। नेक्स्ट है ये चीकू कलर का बहुत ही प्यारा chuda और ये chuda भी शीप में है और इसके अंदर भी पांच चूड़ियाँ हैं और इसकी चीर है वो भी थोड़ी मोटी है, बट ये बहुत ही प्यारा chuda है। इसका लुक है वो बहुत ही अच्छा है एंड सिंपल एंड सोबर जो chuda है वो यही है। एंड इसको भी आप किसी भी सूट के साथ में पेयर कर सकते हैं और इसका जो लुक आप देख रहे हैं बहुत ही प्यारा आ रहा है पहनने के बाद में। और इसके आगे पीछे आगे आप लाख की चूड़ियाँ, कड़े, किसी भी तरह के जोड़े आप पहन सकते हैं। बहुत ही प्यारा ये लुक क्रिएट करेगा आपकी किसी भी सूट, पोशाक, हैवी सूट, लाइट सूट, जो नॉर्मल डेली वेयर में भी आप इसको पहन सकते हैं, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होता है। सो ओवरऑल मुझे ये वाला chuda बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा और मैं इसको ज़्यादातर बीच में चूड़ियाँ सेट करके नहीं पहनती हूँ, बट कई लोगों को पसंद होता है तो आप वैसे भी इसको पहन सकते हैं, बट मुझे आगे चूड़ी पहन के आगे जोड़े पहनना ही अच्छा लगता है। सो मैंने आपको इस तरह से ही पहन के दिखाया है। और ये इसकी जो प्राइस है वो भी ज़्यादा नहीं है, इसकी भी प्राइस वन फिफ्टी रुपीज़ ही है और ये भी मैंने लोकल शॉप से ही लिया है।
नेक्स्ट मैंने लिया है ये रेड कलर का chuda, क्योंकि मेरे पास में रेड कलर का कोई भी chuda नहीं था, इसलिए मैंने रेड कलर का पूरा ये chuda लिया है। बट प्रिंटेड में भी बहुत सारे आते हैं, बट मुझे प्लेन ज़्यादा अच्छा लगा, तो ये वाला भी बहुत ज़्यादा प्रिटी लगा मुझे। और इसकी भी प्राइस है वो वन फिफ्टी रुपीज़ ही है और मैंने लोकल शॉप से ही लिया है यही। और इसकी जो चूड़ियाँ हैं वो बहुत ही बारीक कट में है और पहनने के बाद में इसका जो लुक है वो कुछ इस तरह से आता है और बहुत ही बहुत ज़्यादा प्रिटी लगता है ये। और इसका जो कलर है वो रेड वाला वो बहुत ही अच्छा है और ये मैट फिनिश में है, इसमें ग्लोसी वाला भी आता है, बट ये मैट वाला मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। तो इसको, इसके अंदर नाइन चूड़ियाँ हैं और एकदम पतली पतली चीज़ में है, बहुत ज़्यादा इसके जो लुक है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। आप इसे रेड कलर के सूट पोशाकों के साथ में भी पेयर कर सकते हैं और आप डेली वेयर में भी इसको पहन सकते हैं, इसका कुछ भी ख़राब नहीं होता है। आप चाहें तो इसके बीच में चूड़ियाँ सेट करके या आगे भी कुछ पहन के आप इसे पहन सकते हैं। फिर से आ गया है एक सिंपल एंड सोबर chuda. वाइट वाइट जो chuda होता है वो हमारी हर ड्रेस के साथ में मैच होता है, इसलिए वाइट chuda ख़रीदना मैं कभी स्किप नहीं करती हूँ। मेरे पास में ऑलरेडी बहुत सारे वाइट चूड़े हैं, बट मुझे ये वाला बहुत ज़्यादा अच्छा लगा तो ये मैंने ख़रीद लिया है। और पहनने के बाद में आप देख ही सकते हैं इसका लुक है वो किस तरह से आ रहा है। और ये भी शीप में chuda है, इसमें बूर में भी आते हैं, बट ये वाला शीप का chuda है और इसकी भी प्राइस वन फिफ्टी ही है और बहुत ही प्यारा लग रहा है ये वाला। और मैं इसको ज़्यादातर ऐसे ही पहनती हूँ, आगे लाख की चूड़ी पहन के आगे जोड़े या कड़ा कुछ भी पहनना होता है मैचिंग का, वो आप पहन सकते हैं। और आप इसको डेली वेयर के अंदर भी आप कितने भी सालों तक पहन सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा ये वाला chuda. और ये वाला जो chuda है ये आ, मैं आपको मेरे पहले के कलेक्शन में दिखा चुकी हूँ, बट कई लोगों ने आपने रिक्वेस्ट किया कि पहनने के बाद में इसका लुक है वो कैसा आता है, तो इसके लिए मैंने आपको ये पहना हुआ लुक इसका शेयर किया है। एंड अगर आप में से किसी ने नहीं देखा था पहले तो अभी मैं बता देती हूँ। इसके अंदर नौ चूड़ियाँ हैं और रेड कलर में है, पेंट किया हुआ है। और ये मैंने बीकानेर से लिया था और इसका प्राइस आई थिंक टू हंड्रेड था, मुझे याद नहीं है exactly, I don't remember that, but बहुत ही प्यारा chuda है। और इसको भी आप किसी भी हैवी ड्रेस के साथ में, रेड कलर के साथ में या कोई भी मैचिंग के आप ड्रेस के साथ में, हैवी के साथ में पेयर कर सकते हैं। बहुत ही प्यारा लुक देता है। इसके बीच में आप चाहें तो स्टोन वाली बंगड़ी वगैरह डाल के आप बहुत ही अच्छा लुक क्रिएट कर सकते हैं इससे। और पहनने के बाद में ये लुक मैंने आपको इसका शेयर किया है। So that's all about this chuda.
And मैं मेरे video है वो मैं खुद ही शूट कर रही हूँ, ये तो आपको पता चल ही रहा होगा देख के कितना स्ट्रगल करना पड़ रहा है खुद का ही जो है video खुद से शूट करने में।
And
तो मैं मेरा खुद का फुल video भी नहीं ले पा रही हूँ। So please don't mind about it and let's move to the next one. और ये वाला जो chuda है ये भी मैं आपको पहले वाले कलेक्शन में शायद दिखा चुकी हूँ। एंड ये जो chuda है वो भी पांच चूड़ियों का है और पहनने के बाद में इसका जो लुक है वो मैंने आपके साथ शेयर किया है। अगर किसी ने आप में से नहीं देखा हो पहले वाले कलेक्शन में ये वाला chuda तो उन लोगों के लिए भी मैंने यहाँ पे शेयर किया है।
एंड ये वाला chuda भी मैं मेरे पहले के कलेक्शन में दिखा चुकी हूँ, बट कई लोगों ने जिन्होंने नहीं देखा या फिर जो लोग पहनने के बाद में इसका लुक देखना चाहते थे वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये वाला कुंदन का है, रेड कलर में है और ये भी पांच चूड़ियों का है। इसका मैंने इंस्टाग्राम पे मेरी एक फ़ोटो में पहन के भी लुक भी डाला हुआ है। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरी आईडी है Arti Rathore official. So I hope you all enjoyed my video. Please do like my video and share my video. Thank you so much for watching. खमा गणिसा।